नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने खास कार्यक्रम के अंदर। मेरा नाम है अश्विनी कुमार जयपाल। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर अपने जानेंगे कि जहां गुरमीत Ram rahim एक तरफ ऐसे विचार प्रकट कर रहा है जो दुनिया के अंदर गोरा होने ऐसी टिप्सें दे रहा है, तो वहीं संत रामपाल जी महाराज के विचार सुनेंगे। और सबसे पहले आप सुनिए गुरमीत Ram rahim के विचार। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
गुरुजी, डिलीवरी के बाद फेस पर हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क धब्बे हो जाते हैं, बहुत लेडीज इस प्रॉब्लम से परेशान हैं, कोई permanent solution?
Pure aloe vera gel जिसमें केमिकल कम हो, कोल्ड प्रोसेस वाली हो, आ, कहीं से भी ले सकते हैं आप। उस प्योर जेल को आप लेप लगा लें, दिन में तीन बार आ, लगाया, वो सूख जाएगा दस पंद्रह बीस मिनट में, और फिर उसको आ, तीन चार घंटे रहने दें, धो दें, फिर घंटा छोड़ें, घंटे बाद फिर ओपन पोर हो जाते, फिर धो के फिर लगा लें, और फिर चार पांच घंटे फिर उसको धो दें, एक घंटा फिर खाली रहने दें, कुछ ना लगाओ, फिर उसको धो लो चेहरे को, क्योंकि धोते ही वो पोर जो है ओपन हो जाते हैं। तो एलोवेरा जेल लगाओ दिन में तीन बार, भगवान ने चाहा तो सिमरन करते रहो तो फायदा होगा।
रवि कुमार, गुरुजी बाल सफेद और पतले हैं, इनका कोई हल बताएं।
अब इसमें कई तरह के आयुर्वेदा फार्मूले हैं, बहुत सारे फार्मूले हैं जिनको लगाने से फायदा होता है। और आंवला है, उसके साथ शायद शहद त्रिफला के साथ लगातार लिया जाए। हमने आश्रम में देखा था, अभी अगर किसी बच्चे को पता हो, बहुत पहले, बहुत देर की बात है, वहां सेवादार थे हमारे ठाकुर ठाकुर, उनको दिया था, सुबह शाम वो लेते थे और उनके बाल सारे सफेद हो गए थे, फिफ्टी परसेंट दोबारा काले हो गए थे। तो ये अब किसी बच्चे के याद हो, वो हमने ही बताई थी वो चीज, वो लिया करते थे, तो वो आपको अभी थोड़ी देर में बता देते हैं, क्योंकि प्रॉपर हमें याद नहीं, बहुत पहले की बात है। आंवले का पक्का याद है, उसके साथ वो क्या लेते थे, जिसको पता हो वो बता सकते हैं, फिर आपको बता।
अभी आपने गुरमीत Ram rahim के विचार सुने, अब सुनिए संत रामपाल जी महाराज के विचार। और बताइए दोस्तों कि दोनों के अंदर सत्य कौन है और कौन है वर्तमान समय के अंदर तत्वदर्शी sant.
कि इस काया का गर्व ना करियो, के काला के गोरा रे, और बिना वजन कुछ काम नहीं आवे, चाहे इसके अतर छिड़को चारों ओर रे। ये तो माटी है। और इस, इससे ये जीव निकलने के बाद इसको दो दिन रख के दिखा दो घर में, इसमें कीड़े चल पड़े। ऐसा बेकार शरीर है ये। कबीर साहब कहते हैं, गर्व ना करे रे गंवारा, यो जोबन और तेरा धन, ये जवानी और ये धन, ये तो मेहमान है दिन चारा। फिर बताते हैं, पशु के चाम की तो जूते बन जा, नौबत और नगाड़ा, और नरदे ही कुछ काम ना आवे, जड़बुझ हो जा छारा, यानी राख हो जाती जल के। या तो उस काम भी ना आवे, जूते बन जा, कोई नगारा बन जा, या कोई और काम आ सकती। ये तो केवल एक का काम आ सके भगवान पाने के लिए।
तो फिर क्या बताते हैं, इस काया का गर्व न करियो के काला के गोरा रे। इसने कभी किसी के खरोंच आ जा थोड़ी सी, अंदर मटेरियल सारा एक जैसा सबका, चाहे कोई गोरा है चाहे काला है, ऊपर ऊपर की पालिश का अंतर है बस, अंदर मटेरियल सेम है। और इसमें मटेरियल क्या है, कभी कोई कुत्ता मरा हुआ देखा हुआ आपने सड़क के एक्सीडेंट में, उसका वो आंत बाहर निकली पड़ी होती है, देखने में दिल भी ना करे, उल्टी पड़ जाए, कहीं टट्टी निकल रही है, कहीं पेशाब, और कहीं उसका आंत सारी बाहर पड़ी है, मांस पड़ा है। यो सांग है जिसने आप ठाए फिरो हो और इस मांडी पाक रहे हो, धरती तोल रहे हो, हैं, कभी कुछ पालिश कर रहा है, कभी उसको पाउडर ला रहा है। स्वस्थ रखने के लिए इस, इस बॉडी को, क्योंकि इसकी हमें घनी जरूरत है, उसके लिए आप इसकी आवश्यक औषधि वस्तु प्रयोग कर सकते हो, उससे एक्स्ट्रा करते हो बकवाद है। और भगत ने बकवाद स्वभाव नहीं चला नहीं इस भक्ति मार्ग। इसको वही समझें जो यो मटेरियल है, इसे अलग सोचकर हम इसकी कोई और ज्यादा चकाचौंध करने की चेष्टा करते हैं तो हम भगत नहीं हैं। हमने समझा नहीं है ये क्या वस्तु है और ये इतनी अनमोल है। वैसे तो यह मिट्टी है, लेकिन इस मिट्टी से हम सोना बना सकते हैं, मोक्ष रूपी सोना, सोना, और इसके अतिरिक्त वो हो नहीं सकता। तो कहते हैं ये देही सोंगी नहीं, ये महंगी रत्नों मोल है। या नरी सस्ती भी ना समझना, ये बहुत कॉस्टली है। असंख्य जन्मों के बाद दाव लगता है इस मानव शरीर का, और इसको हम उसी पशु पक्षियों की क्रियाओं में नष्ट कर जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं धिक्कार है तुम्हारे जीवन को। अब इसको हम सफल करेंगे मनुष्य जीवन को। इसके बारे में बताते हैं, इस माया का गर्व ना करियो के हाथी के घोड़ा रे, और जोड़ जोड़ धन बहुत बटोड़ा लाखों और करोड़ा रे। कबीर साहब कहते हैं कि सर्व सोने की लंका थी वह रावण से रणधीरम, एक पलक में राज विराजी फिर जम के पड़े जंजीरम। सारी सोने की लंका बनाए बैठा था कुबुद्धि, सोने के जैसे हम गारा मिट्टी के ईंट बनाते हैं, ऐसे सोने की ईंटें बना के और सोने की गारा से उसको चढ़ा रखा था।
और कहते हैं एक पलक में राज विराजी, राज से विहीन हो गया एक सेकंड में। और फिर यम के पड़े जंजीरम, काल के दूत ले गए उसने जकड़ के। हमें ये दंत कथा सुनाया करते ये आचार्य और शंकराचार्य हमारे धर्मगुरु ये मंडलेश्वर संत कहते हैं रावण का, रावण की मुक्ति होगी, श्री राम के हाथों मर गया। कोई बात हुई है? इसे को दिन को ही मार दो, ऐसे जालिम व्यक्ति को फिर स्वर्ग मिलेगा, मुक्ति होया करे उसकी। फिर तो फिर भक्ति की आवश्यकता क्या रहेगी? राम तो मर जाते सारे, फिर राम ने अपना परिवार ना मारा एक भी, जब सद मुक्ति होनी थी तो, तो ये बकवाद गड़ा करते, न ज्ञान था को नहीं, जनता को मूर्ख बनाकर अपने पीछे लगाए रखना इनका उद्देश्य था। अब बुद्धिमान हो, भक्ति करनी है तो विवेक से करो, न तो कोई फायदा नहीं डले डोन का। तो परमात्मा बताते हैं कि इस संसार की किस वस्तु की डिमांड करते हो आप? क्या मांगो कुछ स्थिर ना रहाई, और देखत नैन चला जग जाई। एक लख पूत सवा लख नाती, उस रावण का दीवा न बाती। यदि आप भगवान से धन की डिमांड करते हो, उस रावण जितना धन तो आप मेरे ख्याल में सौ जन्म भी नहीं इकट्ठा कर सकते। और एक पुत्र ना है किसी के, वो पुत्र डिमांड करता रहता है, बस ये मरे जा है, वो पुत्र वाली डिमांड ना पूरी होती इसकी। तो बिना ज्ञान के हम ऐसे दुखी थे, इस ज्ञान से हमारी नब्बे प्रतिशत ये अननेसेसरी जो डिमांड है ये खत्म हो जाएगी। और फिर भी आपको किसी चीज की आवश्यकता है तो भगवान दूर नहीं है, वो वस्तु देगा जो आपके भक्ति में बाधक ना हो। जैसे डॉक्टर है, डॉक्टर रोगी को वही चीज अलाउड करेगा खाने के लिए जो उसके रोग में सहयोगी हो, बाधक ना हो। तो डॉक्टर नहीं है, उसने न्यो क्या कुछ खा ले, बता कोई बात है। ब्लड प्रेशर का मरीज और उसने घी खवावे और वो घी खाना चाहता है और डॉक्टर कहे खा ले खा ले, तो डॉक्टर नहीं है, वो तो दुश्मन है उसका। तो हम आपको वो वस्तु कति अलाउड नहीं कराएंगे जो आपका जीवन नाश कर दे, यानी।